हेलो नमस्कार, कैसे हो सभी प्यारे बच्चे? I think सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे और इस वीडियो का इंतजार मेरे सारे प्यारे बच्चे कर रहे थे। AIIMS BSc NURSING 2023 की, जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि कल से चॉइस फिलिंग फर्स्ट राउंड की स्टार्ट हो चुकी है और हम किस तरीके से सही गाइडेंस में सही तरीके से फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग करते हैं तो हमें अपनी ड्रीम कॉलेज मिल जाती है। इस वीडियो के कंप्लीट एंड तक जुड़े रहना, आपको एक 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 डाउट मैं आज आपके दूर करने वाला हूं मेरे प्यारे बच्चों। और फर्स्ट टाइम हमारे इस YouTube channel GS planet institute से जुड़े हो तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि अपकमिंग हर एक एम्स की वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी प्यारे बच्चों तक सबसे पहले पूछ पाए बच्चों। अब यहाँ पर आपके सामने मैंने बाहर आपने ऐड में देखा होगा एम्स 2023 काउंसलिंग कैसे करें, ये गलती मत करना फर्स्ट राउंड में, नहीं तो मेरे लाडले बच्चे कॉलेज नहीं मिलेगी। पूरी बातों को बड़े ध्यान से सुनना है, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है क्योंकि मैंने इसमें सारे आपके डाउट्स कवर कर लिए हैं इस छोटी सी वीडियो के अंदर बच्चों। अब देखो सबसे पहले कि sir cut off first round की कहां तक चली जाएगी। अगर मैं बात करना चाहूं मेरे प्यारे बच्चों फर्स्ट राउंड की कट ऑफ की जनरल कैटेगरी, देखो जिनको कॉलेज मिलने के चांसेस, बाकी मेरी बात ध्यान से सुन ले बेटा, जिसको काउंसलिंग में देखो यहाँ पर एक चीज मैं तुम्हें दिखाता हूँ, इसको बताने से पहले ये वाली चीज देखो बेटा, आपको पता है एम्स ने मेरिट लिस्ट जारी करी थी आपकी, ठीक है। इसके अंदर जिस बच्चे के जनरल कैटेगरी से 4361 रैंक है, फिजिकल हैंडीकैप्टेड के कुछ दिए नहीं, ईडब्ल्यूएस से इतनी रैंक है, ओबीसी से इतनी है, ओबीसी फिजिकल हैंडीकैप्टेड की इतनी, एससी की इतनी, एसटी की, सारे के सारे बच्चे काउंसलिंग करवानी है। मौका पता नहीं कब किस्मत किधर पलट जाए, बट मैं कट ऑफ की बात कर रहा हूँ। सर हमें तो हमारे तो इतने नंबर नहीं आ रहे, हम क्यों करवाएं काउंसलिंग? बेटा करवा लेना, काउंसलिंग में तुम्हें लिया गया है। कई बार क्या होता है बहुत से बच्चे नहीं करवाते तो आपका नंबर आ जाए किस्मत से, बट ऐसा हम पॉजिटिव सोच के चलते हैं, नेगेटिव सोचने। तो पहली बात मैं साफ साफ लिख रहा हूँ, all students participate in counselling. किसी कैटेगरी से हो जिसका काउंसलिंग के अंदर खुल रहा है तो वो पार्टिसिपेट करना है बच्चे, ठीक है। तो पहले तो आपके माइंड में कट ऑफ का आइडिया कि फर्स्ट राउंड में किस बच्चे को कितनी रैंक तक, रैंक का मैं आइडिया नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको परसेंटेज का बता रहा हूँ। जनरल कैटेगरी से हो तो आपको 60 के अराउंड अगर आपके प्लस नंबर आ रहे हैं तो आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगी। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से जनरल के अंदर तो उस बच्चे के अगर 58 प्लस आ रहे हैं ना तो उसको कोई ना कोई एम्स एम जो बीएससी नर्सिंग कॉलेज मिल जाएगी। ओबीसी कैटेगरी से 58 प्लस, एससी से 45 और एसटी से फर्स्ट राउंड की जब इसका रिजल्ट आएगा तो आपको मिल जाएगी। आप बार बार कॉल कर रहे हो बच्चों, बहुत कॉल कर रहे हो क्योंकि मेरी क्लासेज होती है, ठीक है, आपकी यूट्यूब पे प्रैक्टिस करवाते हैं तो आप सिर्फ इस पर मैसेज छोड़ दिया करो। जब मैं रात को फ्री होता हूँ तो हर एक बच्चे का रिप्लाई देके सोता हूँ, nine three five two four six seven zero. Genuine doubt है तभी मैसेज करना, नहीं तो मैं मैसेज करने की कोई जरूरत नहीं, वीडियो से आपके डाउट दूर हो जाएंगे। अब कैसे करना है, सबसे पहला स्टेप काउंसलिंग का कि आप सभी प्यारे बच्चों को पता है कि काउंसलिंग आज से, कल से शुरू हो गई थी और इसका रिजल्ट हमें अट्ठाईस, मतलब 28 जुलाई तक लास्ट है और इसका जो फर्स्ट राउंड में आपको ये पता लग जाए कौन सी कॉलेज मिली आपको, ये आपको 1 अगस्त को आपका अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा, ठीक है, कौन सी मिली है, ठीक है। उसके बाद आपको 7 तारीख से लेकर 12 अगस्त तक आपको डी डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिशन करवानी है जो आपको कॉलेज अलॉट हुई है। अब मेरे लाडले बच्चे ध्यान से सुनना, आपको करना क्या है। जैसे मैं गया होम पेज में, पहला कदम आप एम्स ओपन कर लोगे, जैसे एम्स की वेबसाइट पे गए, फिर बीएससी ऑनर्स पे क्लिक करा, फिर लॉगिन करके आपको ये करना है। आपको कोई भी बच्चा हो, सारे बच्चों को बता रहा हूँ मैं, सबको कवर अप कर रहा हूँ मेरे लाडले बच्चे, और कुछ ऐसी चीजें बताऊंगा जिस चीज को आप ध्यान से सुन लेना, अन्यथा गलती हो जाएगी आपसे। यहाँ आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी, कोड, पासवर्ड और ये सब करोगे तो आपके सामने कुछ कैंडिडेट डैशबोर्ड खुल के आएगा। ये आपके सामने ओपन हो गया। यहाँ पर मेरे लाडले बच्चे एक ऑप्शन आ रहा है, एक होम, उसके बाद online institute allocation BSc nursing honours वाला ऑप्शन, इसके ऊपर आप क्लिक कर दोगे। इस पे आपको क्लिक कर दो, क्योंकि देखो एक एडमिट कार्ड वगैरह अगर आपने नहीं निकाले तो अभी निकाल लेना, रिजल्ट वगैरह भी नहीं निकालना है, आपकी कैटेगरी वाइज रैंक देखनी है तो रिजल्ट पे देख सकते हो, ठीक है। इससे ये आपकी सारी चीजें होगी, आपने लॉगिन कर लिया। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आएगा यहाँ पर कुछ इस तरीके का, और इससे पहले एक स्टेप आता है जो मतलब फर्स्ट टाइम यूजर वाला, यहाँ पर और पीछे करते हैं, यहाँ पर और पीछे करें हल्का सा, तो यहाँ पर आपके सामने एक ऐसा ऑप्शन आएगा। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ना मेरे प्यारे बच्चे, यहाँ पर इस पर लॉगिन करा, इस पर क्लिक करना है, सभी बच्चे कर लेना, जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा फॉलो कर लेना बेटा, आपका काम हो जाएगा। अब उसके बाद कुछ इस तरह का प्रोसेस आएगा। आपने अभी तक काउंसलिंग के लिए रजिस्टर नहीं किया है तो आपको यहाँ करना for first time user click here, click here. तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप रजिस्ट्रेशन आईडी डाल दो या आप ईमेल आईडी डाल दो। फिर उसके पास एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपके पास आ गया। ओटीपी आने के बाद कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शन मिलेगा, आपका नाम वगैरह सब कुछ ओपन हो जाएगा, आपकी रैंक आ जाएगी। यहाँ पर जाना है एक्सरसाइज चॉइसेस, इसके ऊपर क्लिक कर देना। ऐसे क्लिक करोगे तो कुछ आगे ऐसा प्रोसेसर, ये मैंने क्या बच्चे की सुबह कर दी थी, ठीक है। वैसे मैं मैक्सिमम बच्चों कर रहा हूँ, बट आप अपने हाथों से कर लेना, वैसे टाइम नहीं मिलता है। तो इस बच्चे ने काउंसलिंग में 8 कॉलेज भरी, ठीक है। अब 8 कॉलेज करके इसने चॉइस लॉक कर दी कि सर मुझे तो इतना ही लेना है। अब किसी बच्ची को आ, देखो, अब ये प्रेफरेंस कैसे होता है मेरे लाडले बच्चे, ये ध्यान से सुनना। यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चे टेंशन में आ जाते हैं। देखो अब कोई बच्चा है, जैसे मैं सपोज करो कोई जनरल कैटेगरी से, अब जिसके परसेंटेज बन रहे 65, अब 65 परसेंटेज बन रहे हैं। अब वो चॉइस में, फर्स्ट चॉइस में जैसे उसने एम्स दिल्ली रखेगा तो मैं बता देता हूँ एम्स दिल्ली नहीं मिलेगा। तो सर एम्स दिल्ली वाली कॉलेज किसे भरनी है? जिन बच्चों के, जिन बच्चों को रैंक, अगर हम बात करें, आप ध्यान से सुनना, जिन बच्चों की जो रैंक है 300 से नीचे है फर्स्ट राउंड के लिए, मिनिमम बता रहा हूँ, 300 भी छोड़ो आप, और भी मैं बताऊं आपको, जिस बच्चे की रैंक 400 है जनरल कैटेगरी से, ध्यान से देखना जनरल कैटेगरी, क्योंकि काफी बच्चे ऐसे हैं जो नीट के अंदर चले जाते हैं। मेरे लाडले बच्चे ध्यान से सुनना, ये चीज मैं बार बार रिपीट क्यों कर रहा हूँ। जिस बच्चे के एम्स दिल्ली में जाना है, जिसकी रैंक 400 है, उससे नीचे नीचे वाले सारे बच्चे AIIMS Delhi first option choose कर लेना। लेकिन आपके पेरेंट्स अलाउ नहीं करती आपको। आप कोई बच्चा क्या है, कोई वेस्ट बंगाल का है तो कोई आपका बच्चा झारखंड से है, तो कोई बच्चा केरल से, कोई तमिलनाडु से। आप चाहते हो कि सर हम इधर नहीं आना चाहते दिल्ली की तरफ, और दिल्ली वाले बच्चे साउथ की तरफ नहीं जाना चाहते, कोई बच्चा इधर नहीं जाना चाहता, ईस्ट वेस्ट, ये सारी चीजें मैं बताना चाहूँ। तो वहां पर पहले आपको आपके नंबर के अकॉर्डिंग, अब कोई बच्चा पहले एम्स दिल्ली भर देता है और नंबर आ रहे हैं उसके पैंसठ परसेंटेज, तो ये कैसे पॉसिबल है प्यारे बच्चों? बट इस रैंक के अराउंड में पॉसिबिलिटी है। अब ऐसे ही किसी बच्चे की ओबीसी कैटेगरी से और 500 के अराउंड रैंक आ रही है, ठीक है, ओवरऑल रैंक की बात कर रहा हूँ बेटा मैं, ये ओवरऑल रैंक, तो आप क्या करोगे, पहले एम्स दिल्ली भर देना, फिर उसके बाद सेकंड आपको टॉप प्रेफरेंस देनी है एम्स ऋषिकेश, बहुत अच्छी कॉलेज है। अब जैसे ये बच्ची है, अब ये बच्ची कहाँ के रहने वाली है, दिल्ली की। अब ये बच्ची दिल्ली के रहने वाली है, कहती है कि सर मैं दूर नहीं जाना चाहती दिल्ली छोड़ के, तो आपके लिए बेटा सबसे बेस्ट है ना। अब इसने कहा कि सर हमारे पेरेंट्स, काफ़ी बच्चे ऐसे हैं मेरे लाडले बच्चे जिनके पेरेंट्स वेस्ट बंगाल के हैं, तो उनको दिल्ली जोधपुर वगैरह नहीं आने देते, यहाँ वाले बच्चों को दूर नहीं भेजना चाहते, क्योंकि सब पेरेंट्स आते हैं कि उसका बच्चा नज़दीक रहे। तो आपको क्या करना है, जो सेलेक्टिव कॉलेज, क्योंकि टोटल 15 मेडिकल कॉलेज है, उन 15 मेडिकल कॉलेज में आपके आसपास एरिया के, अब जैसे दिल्ली के आसपास ऋषिकेश पड़ जाता है, भोपाल पड़ जाता है, बठिंडा पड़ जाता है, जोधपुर पड़ जाता है, नागपुर, गोरखपुर, रायबरेली है, तो ये ऐसे 7 से 8 कॉलेज, अब सारी भी भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मिलेगी वो जो आपके परसेंटेज के अकॉर्डिंग है। बेटा समझ में आई बात? तो आपको ये चीज मैं समझाना चाह रहा हूं, लिस्ट आपको, मैं कोई ऐसा नहीं होता आपके ऊपर कभी मैं फोर्स नहीं कर सकता, आपको आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग 65 आ रहे हैं तो आपके नजदीक की कॉलेज सबसे पहले भर दे, लेकिन एम्स दिल्ली के लिए भरोगे तो मिलेगी नहीं इतने नंबर पर, तो इससे कम वाले बच्चे भी प्रेफरेंस डाल सकते हैं आपके नजदीक की। भाई एम्स दिल्ली को छोड़ के आप अपने आसपास की सारी कॉलेज फिलअप कर देना। अब जैसे मैं बताना चाहूं, आपके सामने कुछ कॉलेज खुल के आ रहे हैं मेरे बच्चे, अब आपके सामने देखना।
आपका बड़ा भाई, आपका गुरु, आपका दोस्त, जो मुझे मानो, मैं एक एक डाउट दूर कर दूंगा मेरे प्यारे बच्चे। आपके सामने मैंने अलग अलग कॉलेज दिखाई है, जैसे यहाँ पर ये कॉलेज है एम्स दिल्ली। अब ये सारे लाडले बच्चों का ड्रीम होता है, बट ये मिलेगी कब? जब हम चॉइस सही तरीके से भरेंगे। अब आपके रैंक 400 से ऊपर जा रही तो कहाँ मिलने के चांसेस है? ठीक है, फर्स्ट राउंड में, फर्स्ट राउंड में नहीं मिली। फिर उसके बाद है सर एम्स भोपाल, भोपाल से बेस्ट कॉलेज ऋषिकेश भी, ये भी। बाकी एम्स अपने आप में बेस्ट है, जैसे एम्स भुवनेश्वर वो भी बहुत अच्छी है। ये भुवनेश्वर वाली कॉलेज किन बच्चों के लिए अच्छी मानते हैं? जो बच्चे उधर के एरिया के, इधर वाले बच्चे उधर जाना प्रेफर नहीं करते हैं। तो आप समझ रहे हो, जैसे कोई बच्चा हरियाणा का है तो हरियाणा के अकॉर्डिंग अपने आसपास के एरिया की चॉइस फिलिंग कर देना, आपके मार्क्स सही होंगे तो उसके अकॉर्डिंग आपको कॉलेज मिल जाएगी। ठीक है, तो सारी एम्स की कॉलेज फिक्स नहीं है कटो बेटा, मैं ये नहीं कह सकता, मैं सर्वज्ञानी नहीं हूं बेटा। ये एम्स की कॉलेज की कट ऑफ बिल्कुल भी फिक्स नहीं है, ये अकॉर्डिंग टू चॉइसेस चेंज होती रहती है। समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो? तो अब सारे बच्चे जो अपने अपने एरिया के आसपास की कॉलेज में फिलअप कर देना, सारी एम्स बेस्ट है, टॉप पे एम्स दिल्ली इसलिए कि दिल्ली भारत की राजधानी है। ठीक है, सारे बच्चे प्रेफर करते हैं एम्स दिल्ली में जाना। फिर उसके आसपास ऋषिकेश है, बठिंडा चले जाते हैं इधर, कुछ बच्चे इधर भोपाल भर देते हैं तो कुछ बच्चे इधर राजस्थान में जोधपुर भर देते हैं। तो बेस्ट जगह है एम्स दिल्ली, ठीक है राजधानी, लेकिन ऋषिकेश कॉलेज भी कम नहीं है, अगर आपको वो मिल रही है तो भर देना। अब किसी बच्चे के 67 आ रहे हैं, अब 67 में उसकी इच्छा है कि सर मुझे एम्स ऋषिकेश चाहिए, तो मेरे लाडले बच्चे आपको जो ड्रीम कॉलेज चाहिए उसको पहले प्रेफर, तो आपको सिक्वेंसली आप 15 कॉलेज है तो 15 की 15 सिक्वेंसली फिलअप कर दीजिएगा। आपको कोई फोर्स करता है कि ये मत भरना तो नहीं बेटा, फोर्स से काम नहीं चलेगा। टोटल 15 ही तो कॉलेज है, 15 कॉलेज में आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको कॉलेज आपको मिल जाएगी। ठीक है, वो अलॉटमेंट होते। इस बार एम्स ने क्या थोड़ा उल्टा सिस्टम कर दिया, मॉक राउंड तो दिया ही नहीं, नहीं तो मॉक राउंड देते ना तो एक मौका मिल जाता और अगली राउंड के अंदर प्रेफरेंस चेंज करने का मौका मिल जाता। तो आपको इस तरीके से काउंसलिंग करनी है, ये गलती भूल कर भी मत कर देना कि सर मैंने मेरे 67 नंबर आ रहे हैं, मैंने एम्स ऋषिकेश भर दिया। अरे मेरे लाडले बच्चे, एम्स ऋषिकेश तो तूने भर दिया, उसके अलावा भी 6-7 कॉलेज तो और डालना जो आपके नियर बाई है, भोपाल डाल दे, बठिंडा डाल दे। अब कोई बच्चा तमिलनाडु का है, अब तमिलनाडु की भी तो कॉलेज है मेरे लाडले बच्चे। अब कोई बच्चा तमिलनाडु का साउथ का है, अब साउथ वाले बच्चे इधर नहीं आना चाह रहे नॉर्थ की तरफ, तो अब वो क्या करेंगे, देखो आपके कोई बच्चा साउथ का है तो वो नागपुर जाना पसंद कर सकता है, लेकिन यहाँ पर जोधपुर नहीं आना चाह रहा कि सर, बट कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि सर मुझे कॉलेज मिल जाए कोई भी, हमारे पेरेंट्स अलाउ कर देंगे, तो वो बेटा पूरी की पूरी भर देना।
समझ पा रहे हो? एम्स दिल्ली भरोगे तो थोड़ी सी चॉइसेस में दिक्कत आ सकती है, वो उन बच्चों को भरना जिनके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है। अब उसके बाद सर यहाँ पर देखना, अब ये देखना साउथ की कॉलेज लगभग लगभग जैसे ये तो इधर है भाई आपके आ, कल्याणी, एम्स कल्याणी, ये तो बेटा कहाँ पर है एम्स कल्याणी, ये तो कोलकाता के अंदर है। एम्स गोरखपुर यूपी वाले बच्चे हैं, अब यूपी वाले बच्चे या तो गोरखपुर वाले भरेंगे या एम्स ऋषिकेश। अब फर्स्ट चॉइस काफी ऐसे बच्चे हैं जो एम्स की गोरखपुर भरेंगे, तो इसकी कट ऑफ के एरिया के बच्चे इधर। तो कट ऑफ जो डिपेंडेंसी हो रही है ना on the basis of area. अब कोलकाता वाले बच्चे हैं, अब इस बार क्या होगा, कोलकाता के मेरे पास बहुत बच्चों के वेस्ट बंगाल से बहुत कॉल आ रहे हैं, सर हम एम्स कल्याणी मिल जाएगा 73 है 75, उनको बेटा 75 76 परसेंटेज पे आपको एम्स दिल्ली की, नहीं सर हमारे पेरेंट्स अलाउ नहीं करते, हम तो एम्स कल्याणी लेंगे। तो इस कारण से एम्स कल्याणी की कट ऑफ भी आई जा सकती है। उसके पीछे का रीजन समझ में आया, ये दिमाग से फितूर निकालो कि इस कॉलेज में कमी, कमी किसी भी कॉलेज में नहीं है। All India Institute of Medical Science को आप रिप्रेजेंट कर रहे हो, मतलब दी बेस्ट से भी बेस्ट है। और आपके पेरेंट्स को मना लो, कहीं भी आप जाओगे ना फीस लगती है ना रहने की फीस लगती है। 4 साल का कोर्स है, उसके बाद नॉर्सेट के एग्जाम दे लेना, फिर चाहो जहां पर ज्वाइन कर लेना। 4 साल की तो बात है, फिक्स नहीं कि आपको 4 साल एम्स दिल्ली में गुजारने हैं। 4 साल बाद आप अपने अकॉर्डिंग कहीं भी जा सकते हो, एमएससी का एग्जाम होता है एंट्रेंस का, ठीक है, तो आप कहीं भी जा सकते हो। तो इस चीज को माइंड से फितूर को निकालेगा। अगर हमारे कोई हरियाणा राजस्थान से भी देख रहे हैं पेरेंट्स, तो आप अपने बच्चे को लेकर टेंशन थोड़ी सी तो सबको होती है, बट इस चीज से भी टेंशन में रहो। 4 साल बाद आप आपको आसपास के एरिया की मिल जाएगी अगर बच्ची मेहनत करेगी तो आगे, अगर अच्छी मेहनत करती है तो उसके अकॉर्डिंग कॉलेज मिल जाती है, अगर अच्छी मेहनत नहीं करी, अच्छी कम परसेंटेज आए तो उसको सारी कॉलेज भरनी पड़ेगी। समझ पा रहे हो बच्चे? तो ये था आपका काउंसलिंग का प्रोसेस। इसको लेकर आप बड़े हताश हो रखे थे, टेंशन में रखे, किसी को कोई टेंशन नहीं होना। अपने नियर बाय कॉलेज को प्रेफरेंस सबसे पहले देना ताकि आप अपने पेरेंट्स के नज़दीक रह पाओ प्यारे बच्चे, ठीक है। एम्स बिलासपुर है हिमाचल प्रदेश में। अब हिमाचल प्रदेश वाला बच्चा क्या करेगा, नियर बाय कॉलेज भरेगा कि सर मुझे तो यहीं रहना है, बिलासपुर भर दी। उसके बाद प्यारे बच्चों उसने उत्तराखंड वाली जो कॉलेज थी ऋषिकेश भर दी, एम्स दिल्ली भर दी, इधर एम्स गोरखपुर भर दी, और उस बच्चे ने आसपास की, अब कोई बच्चा अरुणाचल प्रदेश है, अब अरुणाचल प्रदेश के बच्चों को लैंग्वेज का इशू रहता है, खाने पीने का इशू रहता है, उस बच्चे को उधर का एरिया प्रेफरेंस रहती है। तो उस बच्चे को क्या करना है, उस बच्चे को एम्स में, एम्स आंध्र प्रदेश, एम्स का मतलब क्या आता है, all over India Institute of Medical Science को रिप्रेजेंट कर रहे हो बेटा। तो आपके अकॉर्डिंग आप कोई भी कॉलेज जाओ, all college are the best dear student, ठीक है। तो ये आपने देखी, ये सारी चीजें देखी, नंबर ऑफ सीट्स भी काफी है, आप अपने अकॉर्डिंग चॉइसेस को, तो आपको करना क्या होगा, पहले रजिस्टर करना है ऑनलाइन BSc NURSING के लिए, लिंक पोर्टल को आपके सामने दे दिया, लॉगिन करना है, choice submit and lock choice and announcement of first round. और फर्स्ट राउंड के बाद कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की नीड पड़ेगी अब भी आप बनवा लेना। मैं एक बार डॉक्यूमेंट्स रिवाइज करवा देता हूँ मेरे प्यारे बच्चे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, मैं लंबी खींचना नहीं चाहता।
लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, आपको ये कब नीड होगी, ये नीड होगी मेरे लाडले बच्चे। देखो यहाँ पर लिख रखा है टाइम टेबल के अंदर, यहाँ देखो ये रहा बेटा, ये है आपके सामने फर्स्ट राउंड वाले बच्चे को जब आपके submission of documents DD at allotted college आपको टाइम मिलेगा। जैसे आपको एम्स दिल्ली भरी, आपको एम्स दिल्ली मिल गई तो दिल्ली जाना पड़ेगा आपकी बार। यहाँ ऑनलाइन का ऑप्शन नहीं दे रहे हैं, पिछली बार तो सारा ऑनलाइन का सिस्टम था। सेवन अगस्त से सुबह दस बजे से बारह अगस्त तक आपकी काउंसलिंग चलेगी, फिर ऑफलाइन उस समय। अभी क्या है, ऑनलाइन चॉइस फिलिंग है, ठीक है, वो डीडी वगैरह। तो यहाँ पर मेरे लाडले बच्चे देखो कौन कौन से, मतलब जैसे अनाउंसमेंट हो गया भाई एक अगस्त को पता लग गया कौन सी कॉलेज है, अब आपको सात अगस्त को जाना है, वहां पर दिल्ली जाना है। तो इस पर देखना मेरे बच्चे, यहाँ पर मैं आपके सामने दिखाना चाहूँ, ये खुल गया। यहाँ देखना डॉक्यूमेंट्स एडमिट कार्ड के लिए मैं बार बार बोल रहा था, अभी भी आप डाउनलोड कर लेना। रजिस्ट्रेशन जो स्लिप थी वो, और आपको जो ऑफर लेटर डाउनलोड करके प्रिंट निकाल के लेके जाना पड़ेगा। सीट अलॉटमेंट लेटर जो आपको मिला है वो, certificate in proof of ten plus two वाले, क्योंकि जिन बच्चे के ट्वेल्थ के अंदर यहाँ पर साफ साफ लिख रखा था marksheet of qualifying exam that twelfth class under, ये 55% और 50% in S C S T, P C B और इंग्लिश के अंदर, ठीक है बच्चा। तो ये आपको लेके जाना होता है। और इसके अंदर टेंथ के मार्कशीट ध्यान से लिख लेना, नोट डाउन कर लेना ये सारी चीजें। ट्वेल्थ माइग्रेशन सर्टिफिकेट ये कहाँ मिलेगी प्यारे बच्चों, आप जब कॉलेज छोड़ के गए थे कहीं से तो उस कॉलेज वालों ने आपको दी होगी, या स्कूल छोड़ के आए तो उस कॉलेज, कई काफ़ी ऐसे बच्चे हैं जिसने बीएससी भी कर रहे थे, अब एम्स का पेपर दिया है तो उनको वहां से, तो आप स्कूल में आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट मिल जाएगी। फिर sir candidate should be bring to the following certificate, S C S T वाले बच्चे हैं तो उनको वो लेके आनी है। ओबीसी डीडब्ल्यूएस जो आपको एम्स ने डेट दी थी वो सर्टिफिकेट आपको लेके जानी है, ठीक है। Self attested one set of photocopy of certificate, सारे मतलब यहाँ पर जितने डॉक्यूमेंट्स थे वो सारे के सारे ओरिजिनल चाहिए प्यारे बच्चों, ठीक है। उसके साथ साथ फोटोकॉपी का एक सेट बनेगा वो चाहिएगा, ठीक है। और ये सारी चीजें क्लियर हो गई। और candidate availing constitution reservation of first round must show valid proof of their claim for reserve seat at allotted AIIMS when they are depositing original certificate. अब ये जो पॉइंट है मेरे बच्चे, ये मैं एक बार और बता जाऊं क्योंकि इसकी नीड कब पड़ेगी आपको, सात अगस्त को। बट हमारे पास सारे डॉक्यूमेंट्स पहले होने चाहिए, समय मिल जाना चाहिए इन चीजों के लिए। तो यहां पर देखना प्यारे बच्चों, साफ और स्पष्ट रूप में एट नंबर का point, Candidate availing constitution reservation the first round must show valid proof of their claim for reserve seat at allotted AIIMS when they are depositing original certificate.
या फिर demand draft of 1 lakh in case they do not possess a valid certificate, their claim for the reserve seat allotted in first round will be multiplied and they will be eligible to the appear in second round as general category, subject to cut off in the UR merit list, provide the deposit the original certificate demand and the allotted AIIMS. The OBC certificate must be valid for admission in central government form. मतलब आपको ये एक डीडी बनवाएंगे आपकी, ठीक है। वो डीडी इसलिए लेते हैं मेरे लाडले बच्चे कि आप कहीं <laughs> एम्स छोड़ के ना भग जाओ, क्योंकि उनको भी तो वैलिड चाहिए, डॉक्यूमेंट्स तो ले लिए, तो डीडी में पैसे जमा नहीं करवाने, डिमांड ड्राफ्ट बनेगा 1 लाख का और कुछ नहीं है, ठीक है, सिक्योरिटी के रूप में। अब काफ़ी ऐसे बच्चे हैं सर एम्स के नहीं करना चाह रहे, एम्स के साथ साथ नीट की भी कर सकते हैं, सारे ऑप्शन आपके पास वहाँ कर सकते हो, बट बेटा मेहनत थोड़ी ज़्यादा लगेगी, समझ पा रहे हो, तो वहाँ पढ़ाई तो करनी पड़ेगी। बाकी मैं एक इसके लिए स्पेशल वीडियो और लेके आ जाऊँगा। फिलहाल अभी आप चॉइस फिल करो अच्छे तरीके से, ज़्यादा बताऊंगा तो आपका सारा का सारा मैटर मिक्सअप हो जाएगा। डॉक्यूमेंट्स ये रेडी करवा लेना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, the round second will be after the completed of first round, तो सेकंड राउंड की फिर सेकंड राउंड बात कर लें। तो ये मोइन सर्टिफिकेट आपको फिजिकल हैंडीकैप्टेड हो तो ये सर्टिफिकेट बनवा लो, एस सी एस टी की, तो ये सारी सर्टिफिकेट और डिमांड ड्राफ्ट वगैरह रेडी रखें। ये सारी चीज़ें आपके बड़े भाई ने, आपके दोस्त ने या फिर आपके गुरु जो मुझे मानते हैं उसने आपको बिल्कुल क्लियर तरीके से मैंने बता दी है। प्लीज़ आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट में कमेंट करना ना भूलें। मैंने बहुत अच्छे तरीके से अभी बताई है। और एक बार अगर चॉइस लॉक हो गई, जैसे इस बच्चे की लॉक हो गई, आप लॉक कर देते हो तो उसके बाद चेंज नहीं कर सकते, उसके बाद आपके पास आपका रिजल्ट आएगा बेटा, ठीक है। तो लॉक करो तो सोच समझ के करना, उसमें 4 बार पूछता है कंफर्म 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 कंफर्म, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद। प्लीज़ कमेंट करना, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ये बेल आइकन दबा के, ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी आपको देखने को मिले। जय हिंद again, love you to my all lovely student, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।